दिल्ली में कोरोना और ओमिक्रोन के मामले तेजी से बढ़ रहे हैं पिछले 24 गंटों में देश की राजधानी दिल्ली में 4000 से जादा केस सामने आ चुके हैं खुद दिल्ली के मुख्य मंतरी अरविंद केजरीवाल भी कोरोना पॉजिटिव पाए गए हैं इसी बीच दिल्ली में वीकेंड कर्फ्यू लगाने का फैसला किया गया है वीकेंड कर्फ्यू इसी हफदे से लागू होगा दिल्ली में शुकरवार राद 10 बजे से सोमवार सुबा 5 बजे तक वीकेंड कर्फ्यू लागू रहेगा दिल्ली में तेजी से बढ़ रहे केसों को देखते वे DDMA की मंगलवार की बैठक हुई थी इस दोरान कोरोना संकर्वन को रोकने के लिए उठाय जाने वाले कदमों पर चर्चा भी हुई बैठक के बाद डिप्टी सीम मनीश हिशोदिया ने प्रेस कॉनफरेंस कर वीकेंड कर्फ्यू के फैसले के बारे में जानकारी दी इसके अलावा दिल्ली सरकार ने ये कदम उठाए हैं जैसे कि मनीश हिशोदिया ने कहा है कि दिल्ली में वीकेंड पर कर्फ्यू रहेगा लोग बाहर ना निकलें सिर्फ जरूरी होने पर ही बाहर निकलें सर्वी सरकारी दफ्तरों में जरूरी सेवाओं को छोड़ कर बाकी कर्मचारियों को ऑनलाइन या वर्क फरो होम कराया जाएगा प्राइवेट ऑफिस 50 फीजदी वर्क फरो होम करेगा बस स्टेंड पर भीड हो रही है मेट्रो पर लंबी लाइने लग रही है ऐसे में बसो और मेट्रो पूरी शम्ता के साथ चलेंगी लेकिन मास के बिना यातरा करने की अनुमती नहीं होगी दिली में नाइट कर्फ्यू पहले से ही लागू हो रखा है झाल झाल झाल